तीन भुवन में सार वीतराग विज्ञानता। शिव स्वरूप शिवकार नमः त्रियोग संहार के।
वीतराग विज्ञान अर्थात विकार रहित ज्ञान स्वभाव सारभूत है। वो मंगल स्वरूप है और मंगलकारी है। मैं उसे मन, वचन, काय इन तीनों योगों को वश में करके नमस्कार करता हूं।
छह डाला परम मांगलिक ग्रंथ है। पंडित दौलत राम जी द्वारा यह लिखा गया है। छह इसमें ढाल है। चौथी ढाल का स्वाध्याय चल रहा था और कल अपन ने नौ छंद तक अध्ययन किया था। आज दसवां छंद चलेगा, जिसमें पंडित जी बताएंगे कि सम्यक ज्ञान के बाद हमें क्या करना है। ऐसा नहीं कि ज्ञान तो हो गया लेकिन अब सम्यक चारित्र की ओर हम नहीं बढ़े, आचरण की ओर नहीं बढ़े, तो फिर हमारा ज्ञान किस काम का। ध्यान रखना, ज्ञान का प्रमाण चारित्र है, ज्ञान की कसौटी चारित्र है। यदि हमारे जीवन में चारित्र नहीं आता है तो वह ज्ञान जो है वो साक्षात मुक्ति का कारण नहीं हो सकता है। परंपरा से तो होगा, लेकिन जब भी होगा तब भी आपको चारित्र अंगीकार करना ही पड़ेगा। बिना संयम के जीवन जो है नरक की तरह है, सचमुच में नरक की तरह है। संयम नहीं है, कंट्रोल नहीं है, तो फिर जीवन में कितने झंझट पैदा होते हैं ये सारा संसार जानता है। यहाँ पर सम्यक ज्ञान की महिमा को बता करके, सम्यक ज्ञान के स्वरूप को बता करके अब सम्यक चारित्र की बात कर रहे हैं कि भैया सम्यक दर्शन तो हो गया, सम्यक ज्ञान तो हो गया, लेकिन अब सम्यक चारित्र की ओर बढ़ो। क्या आपको पता है कि सम्यक दर्शन और सम्यक ज्ञान चारों गतियों में हो सकता है? नरक गति में भी सम्यक दर्शन सम्यक ज्ञान हो सकता है। तिर्यंच गति में जो पंचेंद्रिय भव्य हैं, संगी हैं, पर्याप्तक जीव हैं, उनको भी सम्यक दर्शन और सम्यक ज्ञान हो सकता है। देव गति के जीवों को भी सम्यक दर्शन सम्यक ज्ञान हो सकता है और मनुष्य को भी। लेकिन जो सम्यक चारित्र है वो सिर्फ और सिर्फ मनुष्य पर्याय में ही होता है, कथनचित एक देश तिरंचों में। तो मनुष्य पर्याय की दुर्लभता को आप देखिए, जहाँ पर सम्यक चारित्र होने की शक्ति है, और ये तो निश्चित ही है कि बिना सम्यक चारित्र के ना कभी किसी को मुक्ति हुई है और ना ही कभी किसी को मुक्ति हो सकती है। इसलिए इस मनुष्य पर्याय में प्रबल पुरुषार्थ करके सम्यक चारित्र को अंगीकार करना चाहिए। सम्यक चारित्र भी जो है व्यवहार सम्यक चारित्र और निश्चय सम्यक चारित्र, 28 मूल गुण आदियों का पालन अथवा श्रावकों के जो 12 व्रत हैं उनका पालन करना, ये व्यवहार चारित्र है। और निश्चय से कषायों को शांत करना, कषायों को शमन करना, यह जो है निश्चय चारित्र है। आइए हम सब लोग पहले सम्यक ज्ञान के पहले होने वाला जो सम्यक चारित्र है उसकी जो छंद है 10वां नंबर का, उसका उच्चारण उमागर की आवाज़ में सुनते हैं। आप सब लोग अपनी पुस्तक में यह चौथी ढाल का 10वां छंद निकाल लेंगे।
सम्यक ज्ञानी होए बहुर दृढ़ चारित लीजै। एक देश अरु सकल देश तसु भेद कहीजै। त्रस हिंसा को त्यागे वृथा थावर न सहारे। पर बदकार कठोर निंद नहीं वयन उचारे।
ये छंद का उच्चारण आपने सुना, आप लोग भी इस छंद का उच्चारण करें, बहुत सुंदर लिखा हुआ है। सम्यक ज्ञानी होए बहुरी दिन चारित लीजे, एक देश और सकल देश तसु भेद कहीजे। त्रस हिंसा को त्याग वृथा थावर न संघारे, पर वधकार कठोर निंद नहीं वयन उचारे। ये छंद है। एक एक शब्द का अर्थ देखिए। सम्यक ज्ञानी मतलब सच्चा यथार्थ ज्ञानी होए होकर के, बहुरी फिर दृढ़ सुदृढ़ चारित्र लीजे, सम्यक चारित्र को लीजे का पालन करना चाहिए। फिर सम्यक चारित्र का पालन करना चाहिए। कैसे? दृढ़ सम्यक चारित्र का पालन करना चाहिए।
एक देश अरु सकल देश, यह एक देश अरु और सकल देश के भेद से तसु उसके, उस चारित्र के एक देश और सकल देश भेद प्रकार कही जे कहे गए हैं। ये दो प्रकार के भेद कहे गए हैं। अब उस दो प्रकार के भेद में जो पहला एक देश व्रत है उसमें पांच अणुव्रत, तीन गुणव्रत, चार शिक्षा व्रत होते हैं। तो जो पांच अणुव्रत है उसमें जो अहिंसाणुव्रत है, यहाँ पर पांचों अणुव्रतों की यहाँ पर क्या करेंगे, परिभाषा हमें बताई जाएगी। तो अहिंसाणुव्रत की परिभाषा बता रहे हैं, त्रस हिंसा को त्याग, त्रस जीवों की हिंसा का त्याग करना, वृथा बिना कारण थावर स्थावर जीवों का ना संहारे, घात ना करना, इनका वृथा ही इनका संहार संहार नहीं करना। पर वधगार और दूसरों को दुखदायक, पर वधकार, वध मतलब दुखकार, दूसरों के दुखदायक कठोर निंद, एक तो कठोर और ऊपर से निंदनीय, नहीं वयन उचारे, ऐसे वचनों को नहीं बोलना चाहिए, ना उचारे, नहीं बोलना चाहिए, ऐसे वचनों को नहीं बोलना चाहिए। तो नीचे की दो लाइन में अहिंसाणुव्रत और सत्याणुव्रत दो व्रतों की बात की, ठीक है ना। अब देखिए इस कि इसको अपन अच्छी तरह समझा समझ लेते हैं। यहाँ पे कहा जा रहा है कि सबसे पहले सम्यक ज्ञानी होइए, और ये आपको पता है सम्यक ज्ञानी तभी हो सकते हैं जब आप सम्यक दृष्टि हैं। सम्यक दृष्टि ही सम्यक ज्ञानी हो सकता है। और सम्यक ज्ञानी क्या करे फिर फिर बहुरी, फिर दृढ़ चारित्र लीजिए, लीजिए मतलब प्राप्त कीजिए। फिर आपको दृढ़, दृढ़ मतलब होता है अचल, अकंप, निश्चल, जिसमें किसी प्रकार की हलन चलन न हो। मतलब कि एक बार अपने मन में ठान लिया कि हमें व्रत धारण करना है, महाव्रत धारण करना है, तो उसको धारण किया, उसको प्राप्त किया और उसको दृढ़ता से पालन किया। हम लोग भावना भी भाते हैं, टूटे नियम न कोई, दृढ़ता हृदय में लाऊं। हे प्रभु, मुझे इतनी आत्मशक्ति प्रदान करें या इतनी आत्मशक्ति मेरे में प्रकट हो कि मैं कभी किसी प्रकार के व्रतों को न तोड़ूं।
मेरे नियम न टूटें, ऐसी दृढ़ता जो है मेरे हृदय में होना चाहिए। देखिए, व्रत तभी नहीं टूटते हैं जब आप उसका स्मरण करते हो। यदि आप उसका स्मरण नहीं करोगे, याद नहीं करोगे, मेरा व्रत क्या है, मुझे कैसे पालन करना है, कोई अतिचार तो नहीं लग रहा है, दोष तो नहीं लग रहे हैं, इसका बार बार अनुप्रेक्षा करेंगे, बार बार चिंतन करेंगे, बार बार स्मरण रखेंगे तो कभी व्रत टूटेगा नहीं। जैसे आपका नियम है आलू नहीं खाना, ठीक है, ऐसा नियम आपने लिया है, तो इसको आपको कितने बार याद करो, आप जब जब भी कुछ भी भोजन करो, कुछ भी करो, तो आपको याद रहना चाहिए, नहीं देखो मेरा आलू का त्याग है, मेरा अभक्ष वस्तु का सेवन करने का त्याग है। आप सुबह याद करो, आप शाम को याद करो, दोपहर को याद करो, तो जैसे ही याद करोगे तो आप गलती से भी कभी आलू नहीं खा सकते। किसी वस्तु में भी डला होगा तो आपको सबसे पहले याद आएगा, नहीं मेरा नियम तो नहीं टूट रहा, पहले पता कर लिया जाए, पहले देख लिया जाए, कहीं व्रत तो भंग नहीं हो रहा है। तो देखो आप व्रत से बच जाओगे। यदि आपने स्मरण नहीं किया और आप याद ही नहीं रखते हैं व्रतों को, तो किसी ने कुछ खाने दिया और आप भूलवश कुछ खा लेते हैं, किसी भी चीज़ में वह मिक्स होकर के आ सकता है और आपने उसका सेवन कर लिया, और सेवन करने के बाद फिर आपको याद आ रहा, अरे इसमें क्या था, ओहो मेरा तो व्रत टूट गया, मेरा तो व्रत भंग हो गया। भाई क्यों हो गया? क्योंकि आपने स्मरण ही नहीं रखा। यदि आप हर अपने व्रतों का प्रतिदिन सुबह सामायिक के काल में या प्रातः काल जब उठते हैं तो नौ बार नमोकार मंत्र पढ़ें और अपने समस्त व्रतों को, सम-, समस्त नियमों को याद करें कि मेरे जीवन पर्यंत के क्या-क्या नियम हैं, या आज का मेरा क्या नियम है, या मेरा एक महीने का चातुर्मास का क्या नियम है, उनको सबको याद करो और याद करके रिवाइज करो कि हो मुझे इसका पालन करना है, कहीं व्रत भंग ना हो, ऐसे कार्य नहीं करना है, तो उससे व्रत भंग नहीं होते हैं। ठीक है ना। व्रत तभी भंग होते हैं जब हमारी स्मृति में नहीं होते हैं। तो हमें अपनी स्मृति में सदा ही बनाए रखने के लिए उनको बार-बार हमें याद करना चाहिए और अपने जीवन में उतारना चाहिए। यहाँ यही कह रहे हैं कि सम्यक ज्ञानी होए, हे भव्य जीवो, तुम सम्यक ज्ञानी हो चुके हो। अब तुमको पता है कि वस्तु का स्वरूप क्या है, ये भी पता है कि स्वद्रव्य क्या है और परद्रव्य क्या है। सौ पर का विवेक जागृत हो चुका है, भेद ज्ञान प्राप्त हो चुका है। अब भेद ज्ञान के लिए चलो, सम्यक ज्ञान से भेद ज्ञान हुआ है, ना कि भेद विज्ञान। ये लोग बहुत ही कंफ्यूज में रहते हैं कि हमको भेद विज्ञान हो गया सम्यक दर्शन में। कभी भी सम्यक दर्शन या सम्यक ज्ञान में भेद विज्ञान नहीं होता है।
भेद ज्ञान हो जाता है। भेद ज्ञान से क्या है कि ये वस्तु अलग है, ये वस्तु अलग है, इस प्रकार का श्रद्धान पूर्वक ज्ञान हो जाता है, ये भेद ज्ञान कहलाता है। लेकिन पर वस्तु का विकल्प ना आए, स्व वस्तु में ही मैं रम जाऊं, स्व वस्तु में ही मैं जम जाऊं, लीन हो जाऊं, लवलीन हो जाऊं, इसका नाम भेद विज्ञान है। और भेद विज्ञान जो है बिना चारित्र के प्रकट नहीं हो सकता, क्योंकि उसमें स्थिरता लाना है, उसमें हमें जो है टिकना है, हमें उसमें रुकना है, तो उसकी स्थिति हमारी सम्यक चारित्र में ही बन सकती है और किसी में नहीं बन सकती है। और सम्यक चारित्र का मतलब है कि अपरिग्रह का सिद्धांत। जब अपरिग्रह होगा मतलब कोई परिग्रह ही नहीं होगा, कोई आडंबर ही नहीं होगा, कोई विकल्प ही नहीं होगा, हिंसा, झूठ, चोरी, कुशील आदि भी नहीं होगा, पूर्ण महाव्रत और निरतिचार अप्रमत्त दशा होगी, तो उस दशा में हमें जो है वह भेद विज्ञान की कला प्रकट होगी। ठीक है, तो हे सम्यक ज्ञानियों, हे भव्य जीवों, हे ज्ञानी, आप लोग सम्यक ज्ञान के बाद अब सम्यक चारित्र की ओर बढ़ो, क्योंकि कल्याण का मार्ग वहीं से खुलेगा, मोक्ष का द्वार वहीं से खुलेगा। बिना सम्यक चारित्र के मोक्ष का द्वार नहीं खुलता है, मोक्ष मार्ग भी प्रारंभ नहीं होता है। आपको पता है, तत्वार्थ सूत्र का पहला सूत्र बोलिए, सम्यक दर्शन ज्ञान चारित्राणी मोक्ष मार्गः। सम्यक दर्शन ज्ञान चारित्र, इन तीनों की एकता का नाम मोक्ष मार्ग है। सारे तत्वार्थ सूत्र में उठा के देख लो आप, इनकी टीकाओं को देख लो, चाहे वो पूज्यपाद की सर्वार्थ सिद्धि टीका हो, चाहे अकलंक की राजवार्तिक टीका हो, चाहे आचार्य विद्यानंदी जी की श्लोक वार्तिक टीका हो, भास्कर नंदी की भास्कर टीका हो, ऐसी कितनी टीकाएं तत्वार्थ सूत्र की हैं। और इस सूत्र की टीका को पढ़ो, सब में क्या लिखा है कि सम्यक दर्शन, सम्यक ज्ञान, सम्यक चारित्र, इन तीनों की जो एकता है वो मोक्ष मार्ग है। देखिए, मोक्ष मार्ग, मोक्ष का रास्ता, मोक्ष का पंथ यदि कोई है तो ये रत्नात्रय है। तो रत्नात्रय बिना प्रकट हुए किसी को मोक्ष मार्ग की प्राप्ति नहीं होती है। इसलिए यहाँ पर पंडित जी ने भी कहा, भैया सम्यक ज्ञान तो बहुत हो गया, अब बहुरी दिन चारित्र लीजिए, लीजिए, प्राप्त कीजिए। प्राप्त करना पड़ता है। ओहो, यहाँ पर पुरुषार्थ जागृत होता है, यहाँ पर हमारा पुरुषार्थ जागृत होता है सम्यक चारित्र के लिए। सम्यक दर्शन सम्यक ज्ञान में किस बात का पुरुषार्थ? वहाँ तो अपना चिंतन मंथन मनन से श्रद्धा और आस्था किया, भेद ज्ञान प्रकट हो गया। लेकिन भेद विज्ञान में हमारा पुरुषार्थ जागृत होता है, जहाँ हम हिंसा, झूठ, चोरी, कुशील, परिग्रह के प्रति परिणाम नहीं जाने देते हैं। क्रोध, मान, माया, लोभ की ओर हम बहते नहीं हैं, हम इंद्रियों की प्रति आसक्ति को रोकते हैं। ऐसा जो भाव है बहुत मुश्किल से प्राप्त होता है महानुभाव। तो यहाँ हमें यह शिक्षा मिलती है कि सम्यक ज्ञानी मात्र होने से कुछ नहीं होता है, सम्यक चारित्र्य धारण करने से मोक्ष मार्गी बनते हैं। आज के समय में एक स्वाध्याय प्रेमी लोगों का ग्रुप है जहाँ पे मात्र सम्यक दर्शन की चर्चा करते हैं। महानुभाव, वहाँ सम्यक दर्शन इतना महत्वपूर्ण नहीं है मनुष्य पर्याय में जितना सम्यक चारित्र है, क्योंकि सम्यक दर्शन तो चारों गति में हो जाता है ना, पर सम्यक चारित्र नहीं होता है। तो यहाँ पर सम्यक दर्शन के साथ साथ सम्यक चारित्र में दृढ़ हो, इसके लिए पुरुषार्थ करना चाहिए। कितने स्वाध्याय प्रेमी प्रतिमाधारी हैं देखिए, बताइए कितने प्रतिमाधारी हैं? एक प्रतिमा, दो प्रतिमा, चार प्रतिमा, छह प्रतिमा तक तो अपने घर में रह सकते हैं ना। सप्तम प्रतिमा का पालन घर में करा जा सकता है। आठवीं, नौवीं, दसवीं प्रतिमा तक घर में रह सकते हो। दसवीं, ग्यारहवीं जो प्रतिमा है वह आपको घर तक क्या के घर का त्याग करके मुनि महाराज के साथ रहा जाता है, सानिध्य में रहा जाता है। तो आप सब लोग कितना प्रयास कर रहे हैं, कितने स्वाध्याय प्रेमी आज तक क्षुल्लक बन गए, कितने स्वाध्याय प्रेमी एलक बन गए, कितने स्वाध्याय प्रेमी जो हैं आरिका बन गई, और कितने स्वाध्याय प्रेमी हैं जो मुनि बन गए। और सब जगह स्वाध्याय करते हैं और करवाते हैं, बहुत अच्छे परिणाम हैं। लेकिन परिणाम निर्मल होने मात्र से क्या होता है? आप जब तक दृढ़ चारित्र पालन नहीं करोगे, यहाँ लिखा है सम्यक ज्ञानी होई बहुरी दृढ़ चारित्र लीजिए। आप लोग तो पंडित की बात मोहन बात मानते हो ना, आप लोग तो सारे ग्रंथ पंडित के ही पढ़ते हो, आचार्यों को तो मतलब ही नहीं है। तो पंडितों के ग्रंथ को पढ़ लो और उनकी बात को मान लो तो जीवन तर जाएगा। पंडित दौलत राम जी कह रहे हैं भैया सम्यक ज्ञानी होए बहुरी दृढ़ चारित्र लीजिए। और इस पंचम काल में भी दृढ़ चारित्र का पालन किया जा सकता है, आगम का लोप नहीं करना। आगम में स्पष्ट लिखा है पंचम काल के अंत अंत तक भावलिंगी मुनिराजों का सद्भाव रहेगा, भावलिंगी मुनिराजों का सद्भाव रहेगा। चलो आप भावलिंगी मुनिराज नहीं मानते तो भावलिंगी श्रावक तो बनो, प्रतिमा धारण तो करो, एलक छुलक तो बन जाओ कम से कम। ऐ सप्तम आठवीं प्रतिमा धारण करके उत्कृष्ट श्रावक तो बनिए। आप उत्कृष्ट श्रावक बनने के लायक भी नहीं हैं, अवक्ष वस्तु का सेवन करते हैं। जितने स्वाध्याय प्रेमी अधिकांशतः रात्रि भोजन करते हैं, आलू प्याज खाते हैं, सामायिक नहीं करते हैं, अहिंसाणुव्रत का पालन नहीं करते हैं, सत्याणुव्रत का पालन नहीं करते हैं, और ब्रह्मचर्य अणुव्रत जो है उसका भी पालन नहीं होता है, और अपने आप को धर्मात्मा कहते हैं। ये बात अच्छी नहीं है। यहाँ जो बात कह रहे हैं कि हे सम्यक ज्ञानियों, अब आप दृढ़ चारित्र का पालन करो। मैं सभी लोगों से कहना चाहता हूँ, बड़े बात्सल भाव से कहना चाहता हूँ, बड़े करुणा भाव से कहना चाहता हूँ, हमें मोक्ष मार्ग में बढ़ना है तो सम्यक चारित्र होना चाहिए। और भी शेष चर्चाएं होंगी, कल करेंगे, आज समय हो गया है। आइए माँ jinvani की स्तुति करते हैं।
वाणी के ज्ञान ते सूझे लोकालोक। सो वाणी मस्तक नमो। सदा देत हूँ धोक। सदा देत हूँ धोक।
इस कार्यक्रम के पुण्यार्जक थे श्री खंडेलवाल दिगंबर jain mandir, राजा बाजार, कनॉट प्लेस, नई दिल्ली एवं श्री खंडेलवाल दिगंबर jain mandir, वैदवाड़ा, दिल्ली के अंतर्गत खंडेलवाल दिगंबर जैन पंचायत, दिल्ली। जिनेंद्र जैन नरपतिया अध्यक्ष, धीरज जैन कासलीवाल महामंत्री, विजय लोहाड़िया विक्की उपाध्यक्ष, गौरव पाटोदी मंत्री, विनोद पांड्या कोषाध्यक्ष।